Assalamualaikum। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। तहकीक से साबित हुआ है कि इंसान का ऊपर वाला होंठ जब नीचे वाले होंठ से मिल जाए तो बकवास बंद हो जाती है। जब लड़की देखने जाएं तो घर से अपना लड़का भी तीन चार बार ज़रूर देखकर जाएं। एक अलमिया ये भी है कि आजकल के दौर में आपके ताल्लुकात का आपकी जेब से बड़ा गहरा ताल्लुक़ होता है। जब कोई समझ ना रहा हो तो ख़ामोश हो जाना बेहतर है, क्योंकि बहस बातों को बिगाड़ देती है। अपनी खुशियों को अपने अंदर रखें, लोग खूबसूरत चीज़ों को तबाह कर देते हैं। हर कामयाब शख्स के पीछे नफ़रत करने वालों की एक लंबी कतार होती है। सब्र वो होता है जब आपका दिल जलता है लेकिन आप ख़ामोश होते हैं। हज़रत अली ने फ़रमाया, अल्लाह तुम्हारे दिल से किसी चीज़ का ख़याल तब तक नहीं निकालता जब तक तुम्हारे नसीब में उसके मिलने की गुंजाइश रहती है। कामयाब ज़िंदगी इंतज़ार, सब्र और अल्लाह पर यकीन। रंग नस्ल तो सिर्फ हम देखते हैं, हमारा रब तो नीयत और तकवा देखता है। सिर्फ दो लोग मुकद्दर वाले होते हैं, एक वो जिन्हें ख़याल रखने वाला हमसफ़र मिलता है और दूसरा वो जिनके पास माँ की दुआएं होती हैं। जब दिल थक जाए तो जान लो कि आसमान से तुम्हारी मदद के लिए कबूलियत का अब कोई ना कोई दरवाज़ा खुलने वाला है। बेफ़िक्र हो जाओ, अल्लाह मुखलिस दिलों के साथ कभी नाइंसाफ़ी नहीं करता। मिल जाएं तो कदर नहीं करते, वैसे लोग मुखलिस दिलों के लिए तरसते हैं। दिलों को फ़तह करने के लिए तलवार की नहीं, अखलाक की ज़रूरत होती है।
बानो कुदसिया साहिबा कहती हैं, मज़ाक तो वो होता है जो बुरा ही ना लगे, लेकिन किसी का दिल छलनी कर देना मज़ाक नहीं होता। कुछ ज़ख्मों के निशान नहीं होते, कुछ दर्द बड़े खामोश होते हैं। हज़रत अली ने फरमाया कि अगर किसी के घर जाओ तो अंधे बन के जाओ और जब बाहर निकलो तो गूँगे बनकर निकलो। ज़िंदगी आपको मोहब्बत करना सिखाती है, तजर्बात आपको ये सिखाते हैं कि किससे मोहब्बत करनी चाहिए और हालात से आपको ये पता चलता है कि कौन आपसे मोहब्बत करता है। कभी उसको नज़रअंदाज ना करो जो तुम्हारी परवाह करता है, वरना किसी दिन तुम्हें एहसास होगा कि पत्थर जमा करते करते तुमने हीरा गंवा दिया। अहमियत अल्फाज की होती है, मगर असर हमेशा लहजों का होता है। तन्हाई वही लोग पसंद करते हैं जिन्होंने रौनक से चोटें खाई होती हैं। जब लोग गुस्से में होते हैं तब उनकी बात को गौर से सुना करो, क्योंकि असल हकीकत सामने ही तब आती है। जो सहना सीख जाएं फिर वो कहना छोड़ देते हैं। हमारे तल्ख़ लहजे में भी इतनी कड़वाहट नहीं जितना ज़हर ये लोग मीठे अल्फाज से उगलते हैं। वक्त के समझाने का तरीका सख्त और तल्ख़ होता है, मगर वक्त की समझाई हुई बात सारी उम्र के लिए समझ आ जाती है। चाहतों का मान रखिए, पछतावे काम नहीं आते। इंतज़ार इंसान की जड़ें खोखली कर देता है। Thanks for watching. Please subscribe my channel, like and share this video. Thank you.